आ, शुक्रिया दोस्तों। चुनाव का मौसम है और मैं चाहता हूं कि कुछ चीज़ें बता दूं। तेरह तारीख को, यानी कि आज ग्यारह तारीख है, बारह तारीख और एक दिन बाद तेरह तारीख को बिलासपुर में, रायपुर छत्तीसगढ़ के, के बिलासपुर में मायावती की एक बड़ी रैली होने जा रही है जिसमें अजीत जोगी भी रहेंगे। और पंद्रह अक्टूबर को दो दिन बाद दिल्ली के मंडी हाउस से लेकर पार्लियामेंट स्ट्रीट तक नजीब के इंसाफ के लिए रोहित वेमुला की मां सड़कों पर उतरेंगी। तो ये दो बड़ी बड़ी खबरें हैं जो मैं चाहता था आपको दूं। आज RAHUL GANDHI ने फिर वही रफेल रफेल बोला। आप सोचिए कि बीजेपी और CONGRESS कितनी मोटी चमड़ी की है और कितनी बड़ी सेटिंग है कि एक रफेल रफेल कर रहा है, दूसरा two G two G three G करके आया था। यार भैया, आपकी सरकार थी, फुल मेजोरिटी की सरकार थी। MODI जी ने कहा था कि सारे दागी सांसदों के लिए ट्रायल कोर्ट बनाएंगे, फास्ट ट्रायल कोर्ट बनाएंगे, सजा देंगे। किसी कांग्रेसी को पकड़ा? किसी को? ठीक कांग्रेसी भी यही करेंगे, किसी बीजेपी वालों को नहीं पकड़ेंगे। जनता को सिर्फ बेवकूफ बनाते हैं, आपके मुद्दे पर बात नहीं करते हैं। RAHUL GANDHI से जब गुजरात को लेकर सवाल पूछा गया तो वो रॉकेट की तरह गायब हो गए प्रेस कॉन्फ्रेंस से। अब सोचिए ये लोग कितने शातिर हैं कि जिस मुद्दे पर कंफर्टेबल होते हैं जवाब देते हैं, जिस मुद्दे पर नहीं होते हैं जवाब नहीं देते हैं। चूंकि गुजरात में उनका मामला फंस रहा है, गुजरात से एक और भयानक खबर आई है और अब उसका सबूत भी आ गया, National Dastak पर वो वीडियो भी देखिएगा कि लगातार SC ST OBC minority के जो तेज तरार लड़के हैं, खासकर SC ST OBC के जो आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, आईआईटी कर चुके हैं, इंजीनियरिंग कर चुके हैं, उनको इस्कॉन के नाम पे लगातार भड़काया जा रहा है। ये मैं नहीं कर रहा हूँ, एक लड़का जो इकलौता लड़का था, आईआईटीएन था, आईएएस की तैयारी कर रहा था, कई जगह अमेरिका लंदन में बात चल रही थी, वो एकाएक इस्कॉन में चला गया प्रचार प्रसार करने के लिए। तो उसके बाद एक खुलासा हुआ है। दूसरा जो सबसे चुनावी खुलासा है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, पहले तो विवेक तिवारी हत्याकांड, कल्पना तिवारी ने डिप्टी सीएम से लिया नियुक्ति पत्र, बोली सही चल रही है जांच। मतलब समझिए कि एक महिला जिसके पति को मार दिया गया एनकाउंटर में, वो सरकार से बिल्कुल नाराज नहीं क्योंकि उसकी सारी बातें मान ली गई है। तो क्या उन लोगों का क्या होगा जो बाकी के एनकाउंटर हुए हैं? अलीगढ़ में पहले पंखुरी पाठक पर हमला हुआ और अब समाजवादी पार्टी के लोग गए थे पीड़ित परिवार, मुस्लिम परिवार से मिलने, उन पर बजरंग दलों के लोगों ने हमला किया है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि सरकार को बनाना रिपब्लिक बना दिया गया है। और छोटी-छोटी बातें और दो तीन बता दूं। क्विंट के जो संस्थापक है राघव बहल, मतलब कि थोड़ा बहुत जो लोग खिलाफ बोल रहे हैं MODI जी के, उनके ऊपर जो है वो आ, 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 वो गाज गिरने लगे हैं और जांच वांच का मामला शुरू कर दिया जाता है।
करने लगे, करने शुरू हो गए हैं। लेकिन हम लोग के लिए ये सब वो टेलीविज़न चैनल, अखबार वालों की खबरें मैं चाहता हूँ वो भी आपको थोड़ा रूबरू बता दूँ। ये RAFALE DEAL इनका चलता रहेगा जब तक ये लोग सत्ता में रहेंगे। आप एक बात समझ लीजिए, आपको क्या लगता है बीजेपी की जो भ्रष्टाचार है वो CONGRESS रोक देगी या CONGRESS का भ्रष्टाचार बीजेपी रोक देगी? अरे भाई ये यही तो इनका खेल है, ये कभी भ्रष्टाचार नहीं रोकेंगे। तो समझिए कि CONGRESS बीजेपी हो या तमाम सवर्ण दल हो, ये किसी का भ्रष्टाचार नहीं रोकते, ये इनकी खेल चलता रहता है। तुम मुझ पर आरोप लगाना, मैं तुझ पर आरोप लगाऊंगा। और S C S T O B C minority के लोग जो सबसे बड़े वोटर है वो बेवकूफ़ बनते हैं। अगर अब भी आज़ादी के सत्तर साल बाद भी S C S T O B C minority के लोग बेवकूफ़ बनते रहेंगे तो आपका कुछ नहीं होगा। एक बहुत ही मर्मस्पर्शी लेख भेजा है, नहीं उससे पहले एक और खबर बता दूं आपको। आ, टोटल सैंतालीस सौ करोड़ रुपए जो हैं YOGI जी आ, वो कुंभ मेला में खर्च करेंगे। तेरह सौ करोड़ रुपए अखिलेश ने भी खर्च किए थे। आप बताइए इस देश को किस धार्मिक अंधकार में धकेला जा रहा है। और वो छोड़िए, पूरी वोट की राजनीति है। जब तक धार्मिक कर्मकांड नहीं होगा बीजेपी CONGRESS को वोट नहीं मिलेगा। अब बहुजन समाज अम्बेडकराइट है, S C S T O B C minority के लोग जो धार्मिक व्यवस्था में शूद्र है, नीचे के स्तर के हैं। सोचिए आपके लिए स्कूल जरूरी था, आपके लिए अस्पताल जरूरी था, आपके लिए दवाइयाँ जरूरी थी, और इस सारे कुंभ में S C S T O B C के लोग ही सबसे ज़्यादा बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। अगर इतना बोलने के बाद भी आप लोग अपने लोगों को नहीं जागरूक करेंगे, नहीं समझाएंगे, बताइए गरीब के बच्चा के लिए कुंभ जरूरी है कि स्कूल जरूरी है? गरीब के बच्चा के लिए अस्पताल जरूरी है कि कुंभ जरूरी है? गरीब के बच्चा के लिए अच्छा खाना जरूरी है कि कुंभ जरूरी है? अरे कुंभ से आपका भला हुआ होता तो आपके बाप दादा का भला नहीं हो जाता। अगर अंबेडकर साहब नहीं आते, संविधान नहीं बनता, तो आप, आप सोचिए, बहुत अच्छा है, नवरात्रा चल रहा है। अब जिनकी भावनाएं आहत हों उससे मुझे मतलब नहीं है, मैं उनके खिलाफ नहीं बोल रहा, मैं अपने लोगों के अच्छाई बुराई के बारे में बताने का हकदार हूँ। मैं बहुजन समाज में पैदा हुआ और मेरी नैतिक जिम्मेवारी है कि मैं बहुजन समाज के बारे में बात करूँ। हमारे लिए मैं कह रहा हूँ स्कूल जरूरी है, कॉलेज जरूरी। बताइए सैंतालीस सौ करोड़ रुपए में कितने स्कूल खुल सकते हैं, कितने अस्पताल खुल सकते हैं? जो लोग मायावती के पार्क बनवाने पर, जो कि उन, उन इतिहास है, उन समाज सेवियों के नाम पर पार्क बनवाने पर जो लोग बवाल काट रहे थे, पैसे की बर्बादी कर रहे थे, वो MEDIA इसको पैसे की बर्बादी क्यों नहीं कहता है भाई? वो तो ऐतिहासिक स्थल बना, आज टिकट रेवेन्यू आ रहा है अंबेडकर पार्क से, इकोलॉजी के हिसाब से देखें तो फायदा है, ज़मीनें बच गई, कंक्रीट नहीं बनी, इन्वायरमेंट पर्यावरण के लिहाज से वो अच्छा है। लेकिन बताइए कुंभ से कौन सा पर्यावरण सेफ होता है?
नदी की ऐसी की तैसी कर दी जाती है और करोड़ों रुपए उसके सफाई पर ये लोग खर्चा करते हैं। तो ये बताइए, ये कर्मकांड है कि नहीं है, और क्या इससे पर्यावरण को फायदा है? क्या इससे किसी भी आदमी के जीवन में कोई बदलाव आएगा? क्या इससे देश की तरक्की हो जाएगी? सिर्फ बहुजन समाज को नुकसान होगा और सवर्ण समाज का वोट बनता है, और इसीलिए इस तरह के आयोजन किए जाते हैं। इसको बिल्कुल आप अगर आप धर्म के नाम पर नदी को गंदा कर रहे हैं तो इस पर बात करनी पड़ेगी। अगर आप मजहब के नाम पर इंसानियत को मार रहे हैं तो इस पर बात करनी पड़ेगी। अगर आप, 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 आपके, आप धर्म का इस्तेमाल अपने वोट के लिए करें तो इस पर बात करनी पड़ेगी। ये जितने हिंदू फोर्सेस है, फंडामेंटल फोर्सेस है, किसी भी तरह का फंडामेंटल फोर्सेस हो, वो प्रेमी जोड़े को पिटाई करते हैं। ऐसे दर्दनाक दर्दनाक वीडियो आ रहे हैं साहब। गुजरात में इस्कॉन वाले ने एक दलित बच्चे को ले गया जो आईआईटी कर चुका था और उसको पुजारी बना दिया। तो समझिए कि ये समझना पड़ेगा इस देश के बहुजनों को, और इसमें CONGRESS हो या बीजेपी हो, दोनों की रजामंदी है, क्योंकि दोनों की लीडरशिप सवर्ण है। अब मैं जो एक बात जो आपको कहने आ रहा था, मैं भंवर मेघवंशी साहब है जो मैं लगातार आप लोग को बात कह रहा था, उस बात को उन्होंने साक्ष्य के आधार पर लिखा है। मैं भी लगातार छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और गुजरात से आपके लिए रिपोर्ट करके लाऊंगा। बहुत संसाधन नहीं है, लेकिन उसके बाद भी कोशिश करेंगे, करूंगा कि National Dastak के तमाम दर्शकों को, बहुजन समाज के लोगों को जितना हो सकता है National Dastak पर लाइव, ये जरूर गुजारिश करता हूं कि लाइव के समय आप लोग हजारों की संख्या में आइए। समय भी बताऊंगा। तो भंवरलाल मेघवंशी ने एक बढ़िया लेख लिखा है, मैं चाहता हूं उसको पढ़ के सुनाऊं। भंवरलाल मेघवंशी बहुजन एक्टिविस्ट हैं, नेता हैं, और मैं तमाम S C S T O B C minority के तमाम उन लोगों से कहना चाहता हूं जो सिर्फ M L A M P बनने के लिए किसी पार्टी की गोद में जाकर गिर जाते हैं, उनको ये समझना चाहिए। और मैं उन तमाम S C S T O B C minority के लोगों का सम्मान करता हूं जो अपनी पार्टी बनाते हैं और संघर्ष करते हैं या ELECTION गठबंधन करके लड़ते हैं या फिर अपनी पार्टी को जिताइए। उन तमाम लोग जो बीजेपी, CONGRESS या तमाम सवर्ण दलों के गोद में जाके बैठ जाते हैं, वो पूना पैक्ट के नाजायज लोग हैं, वो पूना पैक्ट के चमचा लोग हैं, दलाल लोग हैं। ये मैं नहीं, मान्यवर कांशीराम कहते थे, और इसको भंवर मेघवंशी ने साबित किया इस लेख से। मैं चाहता हूं कि आप इस देश के, इस समाज के, बहुजन समाज के लोग पूरी दुनिया में जहां भी हैं उसको समझें। रिजर्व सीटों पर राजनीतिक दलों के पंज प्यारे, एक बार फिर से हेडर सुनिए, रिजर्व सीटों पर राजनीतिक दलों के पंज प्यारे। राजस्थान में कुल उनसठ सीट रिजर्व हैं, जिनमें चौंतीस अनुसूचित मतलब एससी और पच्चीस जो है वो जनजाति मतलब शेड्यूल्ड ट्राइब के उम्मीदवारों के लिए है, आरक्षित है। शेष एक सौ इकतालीस विधानसभा क्षेत्र अनारक्षित है।
उन्नीस सौ बावन से 2013 तक के 14 चुनावों पर नजर डालें तो इन सीटों पर टिकट देने का ट्रेंड यह है कि इन आरक्षित क्षेत्रों में आरक्षित समुदाय की राय कोई मायने नहीं रखती। यहाँ पर अनारक्षित सवर्ण अथवा लठैत पिछड़ों की इच्छानुसार ही कैंडिडेट तय किए जाते हैं, जिन्हें एक बार जीतने के बाद दूसरी बार या तो टिकट नहीं मिलता है या सीट बदल दी जाती है अथवा उनको हरा दिया जाता है ताकि इन वर्गों का कोई प्रभावी या सक्षम नेतृत्व न उभर पाए। यह सिलसिला पहली विधानसभा से लेकर आज तक बदस्तूर जारी है। यह स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर होता है कि अनुसूचित जाति वर्ग की सीटों पर पांच प्रमुख आधारों को ध्यान में रखते हुए टिकट दिए जाते हैं, जिसके चलते आज तक किसी भी पार्टी में प्रादेशिक स्तर का कोई भी ढंग का नेतृत्व उभर कर नहीं आ पाया है। रिजर्व सीटों पर टिकट पाने वाले वालों में ये पांच प्रकार की विशेषताएं पाई जाती हैं। हालांकि यह विश्लेषण राजस्थान के संदर्भ में है, मगर कमोबेश इसी से मिलते जुलते आधारों या कारणों से ही अन्य राज्यों में भी दलित कैंडिडेट को मौका दिया जाता है। आइए देखते हैं कि आखिर कौन है ये पांच तरह के टिकट लाभार्थी लोग। सनातन मान्यताओं को मानने वाले दब्बू व्यक्ति। सबसे ज़्यादा डिमांड इस तरह के संस्कारित व्यक्ति की रहती है जो लोगों के जूते खोलने की जगह में बैठ जाए, अपने कुर्ते की जेब में चाय एवं पानी पीने का गिलास रखे, छुआछूत और भेदभाव की सनातनी मर्यादा को स्वीकार करते हुए अपनी औकात में रहे। उन्नीस सौ नब्बे तक इस तरह के जीव बड़ी संख्या में पाए जाते थे, अब ये इक्का दुक्का ही मिलते हैं। फिर भी अनारक्षितों को इसी तरह से सनातनी दब्बू बहुत पसंद आते हैं। सेवानिवृत्त अधिकारी कर्मचारी 60 साल की उम्र तक सरकारी नौकरी करके ढोल बजाकर विदा होकर पूरी पेंशन ग्रेच्युटी लेकर अपने वाले कर्मचारी अधिकारी रिटायर्ड होने के बाद राजनीतिक नेताओं की परिक्रमा करने लगते हैं और चुनाव के वक्त बायोडाटा देने लगते हैं। ये लोग वंचित समुदाय के राजनीतिक कार्यकर्ता का हक मार लेते हैं आफ्टर रिटायरमेंट, जबकि इनके घर बैठना चाहिए, लोकसभा और विधानसभा में बैठना चाहते हैं। अल्प शिक्षित या अशिक्षित व्यक्ति रिजर्व सीट पर नेताओं को अपनी अपना जेबी उम्मीदवार चाहिए, इसलिए वह लगभग अशिक्षित या अल्प शिक्षित लोगों को पसंद करते हैं। विगत तीन चुनाव में यह पाया गया है कि भाजपा एवं अन्य दलों ने CONGRESS के मुकाबले ज़्यादा शिक्षित लोगों का प्रतिनिधित्व मौका दिया, जबकि भाजपा के लोग डॉक्टर, इंजीनियर, टीचर्स आदि को पसंद करते हैं। वही CONGRESS को पढ़े लिखे लोगों के बजाय आठवीं या दसवीं पास लोग ही ज़्यादा मिलते दिखाई पड़ते हैं। ये एक बड़ा सवाल मेघवंशी साहब ने उठाया है कि CONGRESS, खासकर CONGRESS, बीजेपी ने तो फिर भी आईआईटी इंजीनियर को मौका दिया, आईआरएस को मौका दिया, CONGRESS जो है वो आठवीं और दसवीं पास कैंडिडेट को बात लाती है ताकि आप कभी भी अपने समाज की बात ना करें, आप अपना पेट पालते रहें। और उनको भी एक या दो बार चुनाव लड़ाया जाता है, फिर अगले बार हरा दिया जाता है। मतलब आप मजबूत नहीं बनिए। शानदार लिखा है उन्होंने।
चौथा लिखते हैं, अपनी विधानसभा तक सीमित रहने वाले व्यक्ति स्थानिक अन्य समुदाय के नेता ऐसे व्यक्ति को टिकट दिलाना पसंद करेंगे जो सिर्फ अपनी विधानसभा तक ही सीमित रहता हो और कभी भी अपने वर्ग या क्षेत्र की बातें सदन में नहीं रखता हो। पांचवा, वंशानुगत और गैर संगठनिक व्यक्ति जो संगठन से न जुड़ा हो, जो संगठन से नया हो, जो अम्बेडकरिज्म न जानता हो। ओबीसी पर भी बात करूंगा मैं, पहले बहुजन समाज के एससी एसटी लोगों की बात कर लूं। मुसलमानों को तो इस देश में पार्टी ही नहीं खड़ने, कर, करा, खड़ा करने दिया CONGRESS, बीजेपी और तमाम सवर्ण दलों ने। वो कह देते हैं मायावती कहो बीजेपी का दलाल, अगर बीजेपी सत्ता में है तो CONGRESS सत्ता में है तो CONGRESS की दलाल, ओवैसी अगर CONGRESS सत्ता में है तो CONGRESS का दलाल, बीजेपी सत्ता में है तो बीजेपी दलाल। वंशानुगत और गैर सांगठनिक व्यक्ति, पांचवी प्रकार के इन लोगों को खानदानी लोग भी कहा जा सकता है। इनके बाप या दादा वहां से एमएलए थे, इसलिए इनको भी टोकन के रूप में कैंडिडेट बना दिया जाता है। ये वंशानुगत लोग किसी जनसंघर्ष से नहीं आते हैं। इनमें से अधिकतर का कोई संगठनिक बैकग्राउंड नहीं होता है। उस दल या समाज के लिए इनका कोई योगदान नहीं होने के बावजूद भी इनके बाप बाप दादाओं की वजह से टिकट मिल जाते हैं। अक्सर ये लोग जीत भी जाते हैं, कोई प्रभाव नहीं छोड़ पाते हैं। आ, आप अपने इर्द गिर्द की रिजर्व सीटों के दावेदार, टिकटार्थी या उम्मीदवारों की सोशल ऑडिट कीजिएगा, आप पाएंगे कि इसी तरह के लोग बरसों से चुने जा रहे हैं। ये क्यों चुने जा रहे हैं? क्योंकि हम लोग सवाल नहीं उठा रहे हैं, हम कुछ कर नहीं रहे हैं। ऐसी स्थिति में अनुसूचित जाति वर्ग को क्या करना चाहिए, इस पर अवश्य विचार करने की आवश्यकता है। गौरतलब है कि राजनीतिक दलों तथा प्रादेशिक स्तर पर जो धन बल, पारिवारिक बलों के नेताओं का बोलबाला रहा है, वो दलित राजनेताओं के साथ भी है। जो उपरोक्त पांच बातें दब्बू, गैर संगठनिक व्यक्ति, सेवानिवृत्त, अल्प शिक्षित या अशिक्षित, अपनी विधानसभा तक सीमित रहने वाले तथा खानदानी व्यक्ति होता है, उसे आसानी से टिकट मिल जाता है। ऐसे अधिकतर धन, नेता धन बल और पारिवारिक बल से आगे बढ़ते हैं। आ, आ, दलित नेताओं के साथ सबसे गंभीर समस्या यह रही है कि उनकी लड़ाई अन्य वर्गों से होने के बजाय सबसे ज़्यादा अपने ही वर्ग के लोगों से होती है, क्योंकि उसके स्वयं के वर्ग के सामने उन्हें चुनाव लड़ना पड़ता है। ऐसे में यदि वो सामाजिक और जन आंदोलन के भागीदार बनते हैं तो उन्हें चुनाव में हारना पड़ता है। ये बड़ी बात उन्होंने कही है कि इस देश में जितने सवर्ण पार्टियां हैं, CONGRESS, बीजेपी, वो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब को सिर्फ रिजर्व सीट पर टिकट देते हैं। इसका मतलब है कि एक दलित दूसरे दलित से लड़ रहा होता है, एक आदिवासी दूसरे आदिवासी से लड़ रहा होता है, और इससे होता है कि समाज मजबूत नहीं बन जाता है। और जितने दलित और, और आदिवासी नेता हैं वो एक दूसरे की टांग खिंचाई करते रहते हैं। उनको लगता है वो नहीं होता है सौतिया डा। ये बड़ा सवाल जो अब तक मेरी समझ में भी नहीं आ रहा था कि आखिर बहुजन समाज में एससी एसटी के लोग एक दूसरे नेता को बढ़ने क्यों नहीं देना चाहते हैं, टांग क्यों खींचते रहते हैं। उसकी बड़ी वजह है कि उन्हें पता होता है कि ये CONGRESS में रहेगा, मैं बीजेपी में रहूंगा, हम दोनों आमने सामने लड़ेंगे, इसलिए अपनी ताकत बना के रखना। जबकि सवर्णों को पता है कि वो उनके लिए सारी सीटें खाली हैं। तो इसलिए मुझे लगता है कि इस बार SC ST OBC minority के लोगों को ये ध्यान देना चाहिए कि आपके जनरल सीटों पर कितनी टिकट मिल रही है। ओबीसी को भी ये ध्यान देना चाहिए, ओबीसी जनरल पर ही लड़ते हैं। ओबीसी पर बात करूंगा, लेकिन ये बड़ा सवाल इन्होंने उठाया है।
चुनाव में हारना पड़ता है। यदि वो समाज और आंदोलन का हिस्सा नहीं बनते हैं तो ऐसे रबर स्टैंप नेता को दलित समाज कैसे अपना नेता मानेगा? यह कश्मकश एक बेहतर दलित वर्ग के नेता पैदा होने में सबसे बड़ा संकट पैदा करती है। सोचिए कि सवर्णों के दलों में आज तक बहुजन समाज में खासकर एस सी के लोग रिजर्व सीट से आगे नहीं निकल पाए हैं। हमें मूल्यांकन करना चाहिए कि हमारे वर्ग के लोग भले ही आरक्षित वर्ग से चुनाव लड़ते हैं, लेकिन अन्य वर्ग के नेताओं को दूसरी सीटों पर भी वोट देते हैं। दूसरी सीटों पर खड़े होने वाले उम्मीदवारों से अपने वर्ग के हितों के लिए कार्य करने वाले नेता के लिए वोट मांगने के लिए प्रतिबद्धता के साथ कार्य करवाने के लिए हमें एकजुट होने की आवश्यकता है। जब तक हम राजनीतिक चतुराई नहीं सीखेंगे और अपने वास्तविक नेतृत्व का टिकट दिलाने से लगाकर चुनाव लड़वाने एवं जिताने का काम सामाजिक रूप से सामूहिक तौर पर नहीं स्वीकारेंगे, तब तक हमें आयतित उधार का गुंगा, बहरा और दब्बू नेतृत्व ही मिलेगा, जिसे हम पूना पैक्ट का खरपतवार कहकर कोसते रहेंगे और संतुष्ट हो जाएंगे। भंवर मेघवंशी, निदेशक, दलित आदिवासी एवं घुमंतु अधिकार अभियान, राजस्थान डगर। ये बड़ी बात मेघवंशी साहब ने कही है कि दलित और जो आदिवासी नेता है वो अपने ही पार्टी के, अपने ही समाज के लोगों से लड़ता है। इसलिए बहुजन समाज को सोचना पड़ेगा कि उन पार्टी, आप मान लीजिए BSP पर नजर रखिए कि वो रिजर्व के अलावा भी आपको राज्यसभा में भेजती है, विधान परिषद बनाती है, जनरल सीटों पर चुनाव लड़ाती है। ओबीसी बड़ा फैक्टर है। ओबीसी के लोगों को सोचना चाहिए कि CONGRESS और बीजेपी की जैसी सत्ता आएगी आपको सबसे कम टिकट दिया जाता है, क्योंकि सबसे ज्यादा वो सवर्ण को जिताते हैं। सोचिए कि जहां से कांशीराम कहते थे कि सवर्ण समाज के लोग अपने वोट पर पंचायत का चुनाव नहीं जीत सकते, मुखिया का चुनाव नहीं जीत सकते, उस उस चुनाव में देखिए 2014 में सबसे ज्यादा सवर्ण समाज के लोग एमएलए और एमपी है, इस देश में एमएलए और एमपी है। शर्म आती है मुझे बहुजन समाज के लोगों पर कि आप आज तक 70 साल बाद भी अगर राजनीतिक चतुरता, राजनीतिक आ, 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 खेल नहीं समझ पा रहे तो ये आपकी गलती है। और इसमें सबसे अहम भूमिका निभाता है उस तरह के कुछ दलाल नेता जो सामाजिक आंदोलन इसीलिए करता है कि वो एमपी एमएलए बन जाए और वो किसी पार्टी के गोद में जाके बैठ जाता है। 2019 में एक नई लकीर खींचिए और जो 2 अप्रैल हुआ था, जो रोहित वेमुला की कुर्बानी है, चाहे वो चंद्रशेखर रावण हो, चाहे वो जिग्नेश हो, इन तमाम लोगों ने जो आंदोलन चलाए हैं पूरे देश में, आपके पास एकमात्र पार्टी है, तीन चार पार्टियां हैं S C S T OBC minority की। अगर आपने इन पार्टियों को मजबूत किया, चाहे वो आरजेडी हो, चाहे वो जेडीएस हो, चाहे वो सपा हो, चाहे बसपा हो, चाहे वो डीएमके हो, और चुनाव के बाद ये लोग गठबंधन करके अपनी सरकार बना सकते हैं। और मैं तो साफ साफ कह रहा हूं कि आज के डेट में जब तक कोई दूसरी पार्टी नहीं बनती है, बहुजन समाज पार्टी एक नेशनल पार्टी आपके पास, पैन इंडिया पार्टी है, राजस्थान, छत्तीसगढ़, गुजरात में, माफ कीजिएगा मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ रही है। आप एक बार मजबूत करके तो देखिए, देखिए कैसे पूरे देश में इस BSP का कब्जा होगा और बहुजन समाज पार्टी का कब्जा होगा, वहां SC ST OBC minority के लिए किस तरह से काम होगा।
एक बड़ी साजिश के तहत मुसलमानों को पार्टी ही नहीं बनाने दी गई और आज तक मुसलमान 15 परसेंट मुसलमान, बीजेपी उनको मारती है क्योंकि हमको हिंदू वोट मिलेगा, CONGRESS उनको मार खिलवाती है कि जैसे उनको मार पड़ेगी वो हमारे साथ आएंगे। अगर उनके पास कोई विकल्प होता, ओवैसी जैसे और पार्टियां होती, पीस पार्टी होती, तो वो गठबंधन करते, हिस्सेदारी करते। लेकिन मुस्लिम समाज के लोग, खासकर जो अशरफ मुसलमान हैं, वो उनको मैं सवर्णों से कम नहीं मानता हूं, वो भी पासमंदा मुसलमानों के साथ इसी तरह का व्यवहार करते हैं और उन्हें बाहर निकालते हैं। इसलिए अशरफ मुसलमानों से मेरी गुजारिश है कि कम से कम आप लोग तो अशरफ थे, आप तो कम से कम पार्टी बनाते, आपके पास तो संसाधन था, पैसा था। अब कम से कम CONGRESS, बीजेपी और तमाम सवर्ण दलों का खेल समझिए और आपकी कोई पिटाई करवाता है, कोई पीठ पोसता है। और सबसे ज्यादा मैं ओबीसी के लोगों को धिक्कारता हूं कि ओबीसी के लोगों, तुम तो 60% हो, तुम देखो ना, तुम्हारा मुख्यमंत्री, राज्यपाल 1 से लेकर 15 तक तुम मिनिस्टर बन सकते हो। जैसे गुजरात में बगैर पटेलों की सरकार नहीं चलनी चाहिए, जैसे हरियाणा में बगैर जाटों की सरकार नहीं चलनी चाहिए, उसी तरह से इस देश में बगैर ओबीसी, SC, एसटी और माइनॉरिटी की तो कोई सरकार ही नहीं चल सकती है। इसका मतलब है कि आप सब के सब लोग अपने दलालों के पीछे पड़े हैं और आपका दलाल जो है वो समाज को बेच लेता है, वो अपने लीडरशिप की तरफ नहीं बढ़ता है, वो बहुजन लीडरशिप की नहीं बढ़ता है, आपके आंदोलन को दबाता है, आपके विचार को दबाता है और अगर वो आंदोलन से निकलता भी है तो आपको बेच देता है। आप मुझे उदाहरण देकर बताइए, इस देश में जो काम मान्यवर, मैं अंबेडकर, बाबा साहब अंबेडकर को परे मानता हूं, मेरी, मेरी औकात नहीं है उन पर बात करने की, और वो, वो जो उन्होंने जो किया है, हमारे लिए संविधान दिया है, जो नींव रखी है, हमारे नेताओं ने उसको कैसे आगे बढ़ाया और कौन ज्यादा सफल है उस पर बात करेंगे आज। बाबा साहब को छोड़ दीजिए, मान्यवर कांशीराम को आइए। मान्यवर कांशीराम ने बहुजन समाज को जगाया और, और अपनी पूरी जिंदगी समाज को दे दी। उनको भी छोड़ दीजिए, उनको भी मैं डॉक्टर बाबा साहब, मान्यवर रोहित वेमुला, इन सब लोगों को मैं राजनीतिक नहीं सामाजिक योद्धा मानता हूं। वो तथागत बुद्ध, वो सावित्रीबाई फूले, ज्योतिबा फूले, संत गाडगे, इन तमाम लोग की श्रेणियों में आते हैं, उनका सम्मान है, वो लालच से परे व्यक्ति थे। हम लोग बात करेंगे खांटी राजनीति की, जो लोग मायावती पर सवाल उठाते हैं, जो लोग लालू यादव पर सवाल उठाते हैं, जो लोग मुलायम सिंह यादव पर सवाल उठाते हैं, जो लोग करुणानिधि पर सवाल उठाते हैं। आप बताइए कि किसी भी दल, ये, ये चार लोगों का मैंने नाम बताया, ये चारों लोगों का अपना दल था। करुणानिधि का डीएमके, सपा, मुलायम सिंह का सपा, लालू यादव का आरजेडी और देवगौड़ा साहब का जेडीएस और मायावती जी का अभी BSP पार्टी है। मायावती ने साफ साफ कह दिया कि मेरे परिवार से कोई भी नहीं आएगा इस पार्टी में, आप परिवारवाद का उस पर आरोप नहीं लगा सकते उन पर। आप बताइए इन चारों पार्टी में क्या लालू यादव का सामाजिक आंदोलन, पिछड़ों की ताकत, दलितों की ताकत उनको भूल जाएंगे? क्या देवगौड़ा के, देवगौड़ा के समय का काम भूल जाएंगे? क्या मुलायम सिंह यादव ने ओबीसी के लिए जो किया वो भूल जाएंगे? लेकिन बात आती है BSP सुप्रीमो मायावती पर, उनका काम देखिए।
एक बार वो फुल फ्रेशिप, एक बार सीएम रही इस देश में, एकमात्र महिला है दलित महिला जो फुल फुल टर्म सीएम रही। उनका काम देखिए, चाहे वो मेडिकल कॉलेज हो, चाहे वो आईआईटी हो, चाहे वो इंजीनियरिंग कॉलेज हो, चाहे वो पॉलिटेक्निक हो, चाहे बहुजन समाज को सम्मान देना हो, चाहे अपने योद्धाओं को अमर करना हो, पार्क बनवाना हो, कौन ऐसा काम नहीं किया। और सबसे बड़ी बात है लॉ एंड ऑर्डर, यूएसपी, घोटाले नहीं हुए, एक घोटाले का आरोप नहीं लग सकता है उस राज्य में। कुशवाहा को जानबूझकर फंसाया गया, आज तक उसमें कोई निर्णय नहीं आया। आपके सामने रफेल हो जा रहा है, वो प्रधानमंत्री बना हुआ। मायावती ने कुशवाहा जी को पार्टी से निकाला, बर्खास्त कर दिया था, वो उनकी भूल थी। कोई घोटाला साबित नहीं हो पाया आज तक, कोई जेल नहीं हुई, सजा तक नहीं हुआ है। तो मैं कहना चाह रहा हूं कि बहुजन समाज के लोगों को सोचना चाहिए कि जो नेता आपके इन पार्टियों के खिलाफ बोल रहा है, इन नेताओं के खिलाफ बोल रहा है, समझिए वो आपका चमचा है, सवर्ण के नेताओं का, सवर्ण पार्टियों का वो दलाल है। अपनी इन पार्टियों में कुछ गड़बड़ियां हो सकती हैं, लेकिन आप भरोसा तो कीजिए। मैं किसी के नेता के कहने पर क्यों भरोसा करूं जो एमएलए एमपी बनना चाहता है? मैं इन नेताओं के सामाजिक काम को देखता हूं, मैं इन नेताओं के काम को देखता हूं कि क्या ये हर लोगों के लिए इन्होंने जो दो चार लोग शिकायत करते हैं वो सिर्फ इसलिए करते हैं क्योंकि वो एमएलए एमपी बनने की महत्वाकांक्षा रखते हैं। जो हमारा मास है, जो आम जनता है, उसको एमएलए एमपी नहीं बनना है। किसान है, मजदूर है, उसके जीवन में कितना बदलाव आया। आप किसी नेता को इस कसौटी पर कसिए। रोज मैं देखता हूं आहे गाहे बगाहे जितने लोग रैली जो डिफरेंट डिफरेंट पार्टी के नेता है वो इन तमाम लालू यादव, मायावती, सपा, अखिलेश का आलोचना करते हैं। इसका साफ साफ मतलब होता है कि उनका निहित स्वार्थ है, वो एमएलए बनना चाहते हैं। भैया BSP सुप्रीमो मायावती कितने लोग को एमपी बना सकती है? चार पांच सौ पैंतालीस ही तो सीट है, कितने लोग को राज्यसभा बना सकती है? तो मैं जनता को, जनता से कोऑर्डिनेट कर रहा हूं, मैं बहुजन समाज के लोगों से बात कर रहा हूं, S C S T OBC minority के लोगों से, कि आप नेताओं के बहकावे में नहीं आइए और इन तमाम लोगों की हकीकत को पहचानिए जो दूसरे दूसरे दल में जाके एमएलए एमपी बन जाते हैं, और उनके काम का गणना कीजिए, उनका ट्रैक रिकॉर्ड उठाइए कि उन्होंने समाज के लिए क्या किया, और इन नेताओं का ट्रैक रिकॉर्ड उठाइए, और खासकर मायावती का ट्रैक रिकॉर्ड उठाइए, लालू यादव का ट्रैक रिकॉर्ड उठाइए, और मुलायम सिंह का ट्रैक रिकॉर्ड उठाइए, करुणानिधि ने क्या किया इसका ट्रैक रिकॉर्ड उठाइए, तब आपको पता चलेगा कि हमारी पार्टी की क्यों जरूरत है, बहुजन लीडरशिप की क्यों जरूरत है। अगर आप नहीं उठाएंगे तो इसी तरह से कुंभ के नाम पर सैंतालीस सौ करोड़ और आपके लिए स्कूल नहीं खोले जाएंगे। अगर ये सवाल आप नहीं उठाएंगे तो आपका इनकाउंटर होगा और एक तिवारी जी के इनकाउंटर को नौकरियां मिलती रहेंगी। अगर ये सवाल नहीं उठाएंगे तो S C S T OBC और माइनॉरिटी के लोग मारे जाते रहेंगे और आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। आपके ये सवाल नहीं उठाएंगे तो आप कभी गुजरात से, कभी महाराष्ट्र से भगाए जाएंगे। ये सवाल नहीं उठाएंगे तो माल्या MODI भागते रहेंगे। ये सवाल नहीं उठाएंगे तो CONGRESS की तरफ से टू जी और इनके तरफ से राफेल होता रहेगा और आप फंसे रहे इसी खेला में। MEDIA भी उनका है, अखबार भी उनका, ये कोई बात नहीं बताएगा। हम लोग ये बात कर रहे हैं बहुत कम संसाधनों में, अपना तमाम रिस्क लेके हम बहुजन समाज में पैदा हुए हैं। हम लोग बाबा साहब अंबेडकर, फूले, पेरियार, सावित्रीबाई, ज्योतिबा फूले, मान्यवर कांशीराम को मानने वाले हैं। हमने इस जीवन को समाज के नाम किया और हमारी पत्रकारिता बहुजन समाज के लिए है। जो भी विक्टिम है उसके नाम पर पत्रकारिता करेंगे। और ये टेलीविजन अखबार आपको कभी नहीं बताएगा, क्योंकि मैंने आज दिखाया था आपको कि कैसे डेढ़ सौ कैमरा पहले MODI की रैली में लगती थी और वही कैमरा राहुल की रैली में लगने लगा है। मायावती की रैली नहीं दिखाई जाएगी। भैया आपने गाय ही नहीं पाला तो दूध कौन खिलाएगा? इसलिए हमारे नेताओं को भी सोचना पड़ेगा कि संस और बहुजन समाज के लोगों को समझना पड़ेगा कि आप राहुल का रोड शो देख के अभिभूत हैं, राहुल की रैली देख के अभिभूत हैं। अरे MODI की रैली और रोड शो देख के तो अभिभूत हुए थे। तो जो जितना पैसा खर्चा करेगा चुनाव के बाद वो उतना कमाएगा, हिस्सेदारी आपकी मारी जाएगी, हक आपका मारा जाएगा, संविधान आपके खतरे में रहेगा। इसलिए मैं S C, S T, OBC और माइनॉरिटी के लोगों को बताना चाहता हूं कि ओबीसी के लोग अपने दलों को वोट नहीं करेंगे, एससी एसटी के लोग अपने दलों को वोट नहीं करेंगे, माइनॉरिटी के लोग, बहुजन समाज की हमारा दर्द का रिश्ता है। अब माइनॉरिटी के लोगों को समझना पड़ेगा कि सवर्ण, चाहे ब्राह्मण सवर्ण जो हिंदू धर्म को मानता है, जो जाति व्यवस्था को मानता है, जो हिंदू धर्म के हिसाब से आपको खत-, खतरनाक मानता है, जो आपको आतंकी कहता है, आपका नेचुरल पार्टनर कौन है, ये आपको तय करना पड़ेगा। क्या आप, आप सिर्फ, अ, कलछल बनना चाहते हैं और पालक के साग के साथ सवर्णों के साथ पड़ा रहना चाहते हैं, या आप आलू बनकर पालक जो सब बहुजन समाज है उसके साथ आना चाहते हैं ताकि आपको हिस्सेदारी मिले। मायावती ने सौ टिकट दिए थे आपको, कहाँ पर? अ, अ, यूपी में। आप बताइए कि क्या वो हिस्सेदारी नहीं थी? तो ये, ये सब समझना पड़ेगा आपको, आपको राजनीतिक चतुरता दिखानी पड़ेगी जो भंवर मेघवंशी ने कहा है। और मैं बहुजन समाज के लोगों से कहता हूं कि आपका नेता किसी पार्टी में रहे उससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो अधिकार है उसका रिजर्व सीट की वजह से। CONGRESS बीजेपी कभी दलितों को सीट नहीं देती, चूंकि आपका अधिकार है, रिजर्व सीट है और एक पार्टी बन गई है, तो आपके चाटुकार, दलाल, चम्मचखोर नेताओं को वो टिकट देता है, उससे समाज का भला नहीं होगा, उससे देश का भला नहीं होगा, उससे बहुजन समाज का भला नहीं होगा। इसलिए इस बार बहुजनों को अपनी ताकत पहचाननी है और MODI के बहाने जो एकजुटता बनी है CONGRESS से दूर बनाइए और बहुजन समाज को सत्ता में लाइए, जिताइए। नहीं तो आप बारी बारी से ऐसे ही लूटे जाएंगे, मारे जाएंगे। कभी राफेल होगा तो कभी टू जी होगा, कभी बोफोर्स होगा, तो कभी न जाने क्या क्या घोटाले होंगे और आप सत्ता के खेल में पिसे रहेंगे। आप टीवी अखबार देखते रहिए, आपकी ज़िंदगी खत्म हो जाएगी, आपके बच्चे बर्बाद हो जाएंगे और आप पीढ़ी दर पीढ़ी गुलाम, मजदूर और बेबस बने रहेंगे, लाचार बने रहेंगे। आपकी इतनी हैसियत नहीं होगी कि आपका एफ आई आर दर्ज हो जाए। अरे जब जब सवर्णों की पार्टियों में एससी एसटी ओबीसी के नेताओं की दो रुपए की हैसियत नहीं है तो आपकी क्या हैसियत होगी? आप देखिए कि CONGRESS की सरकार हो, बीजेपी की सरकार हो, आपके नेताओं को क्या मिलता है? सोशल जस्टिस मंत्रालय, राज्य मंत्री। अरे उपेंद्र कुशवाहा जैसे शख्स को एचआरडी में जो बहुत पढ़ा लिखा आदमी है, वो राज्य मंत्री है और वो स्मृति ईरानी के नीचे काम कर रहे थे। आपकी यही हालत होने वाली है। बहुजन समाज के नेताओं को पपेट चुना जाता है, इसलिए अपनी सरकार बनाइए, अपनी सत्ता में लाइए, अपना सीएम पीएम बनिए, तभी आपके किस्मत का, किस्मत आपकी सुधरेगी, तभी आपका भविष्य सुधरेगा, तभी आपके स्कूल कॉलेज बनेंगे, तभी आपके बच्चों का भविष्य बनेगा। हम लोग की लगातार कोशिश है कि इस पर डिस्कस किया जाए। और मैं बार-बार कह रहा हूं कि राजस्थान, एमपी और छत्तीसगढ़ ये निर्णायक चुनाव है। CONGRESS आपको तौल रही है कि क्या आप सुधरे हैं या अभी भी हमको वोट देंगे या हम आ जाएंगे। और अगर आपने ऐसा गलती किया, आपने गलती दोहराई जो 60-70 साल से दोहराते आ रहे हैं, तो अगले 2019 के लोकसभा चुनाव में या तो बीजेपी आए चाहे CONGRESS आए, आपका भला नहीं होगा, क्योंकि जब 70 साल में नहीं हुआ तो अब क्या होगा। इसलिए आप अपने दलालों को भी पहचानिए और अपनी पार्टी को मजबूत कीजिए। पार्टी में थोड़ी बहुत खराबियां हो सकती है, लेकिन उस नेतृ-, उसका नेतृत्वकर्ता कौन है, उसने कैसा काम किया है, ये देखिए। इन कुछ चंद नेताओं के ऊपर मत जाइए जो रोज बयानबाजी करते हैं, क्योंकि उनको टिकट नहीं मिला है और उनको किसी विपक्षी पार्टी में जाना है, इसलिए वो बेईमानी करते हैं। इसलिए अपने चमचों को पहचानिए। मैं एक बार फिर कहता हूं, बहुजन समाज को अपनी पार्टी से भी ज्यादा जो सामाजिक आंदोलन कर रहा है जीवन भर, उसका साथ देना चाहिए। और उस सामाजिक आंदोलन करने वाले के ऊपर भी नजर रखिए कि क्या कहीं वो एमएलए एमपी बनने के लिए किसी पार्टी की गोद में तो नहीं बैठ गया है। अरे अगर हमारा, हमें कोई घर से निकाल देगा, हमारा माँ बाप निकाल दिया, हमें घर में न व्यवहार मिले, तो क्या हम दुश्मन देश पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ मिल जाएंगे, अमेरिका के साथ मिल जाएंगे, या अपने परिवार के साथ रहेंगे? हो सकता है, मैं ये कह रहा हूं कि जित-, एक तो पहली बात जान लीजिए कि जितने दलित और आदिवासी नेताओं को दूसरी पार्टियां हायर करती है, वो इसलिए क्योंकि रिजर्व सीट पर टिकट देना उनकी मजबूरी है, नहीं तो वो आपको हायर नहीं करती। उसके बाद भी जो लोग सामाजिक आंदोलन से निकले हैं उन पर नजर रखिए कि वो कहीं दलाली तो नहीं करने लगे हैं बाद में। और जो भी सामाजिक आंदोलन के लोग हैं उनका सम्मान कीजिए, उनको सर आंखों पर बैठाइए, क्योंकि वो आपके लिए लड़ रहे हैं। लेकिन आपको वोट की राजनीति में आपको अपनी ही पार्टी चुननी पड़ेगी, अपने ही नेता चुनना पड़ेगा, अपना ही दल चुनना पड़ेगा, और नहीं तो आप इस देश में जो, जो व्यवस्था है, जातीय व्यवस्था है, जो धार्मिक व्यवस्था है, वो CONGRESS हो, चाहे वो टीएमसी हो, चाहे वो नवीन पटनायक हो, चाहे वो बीजेपी हो, आप उनके गुलाम हैं, क्योंकि वो सवर्णों की पार्टी है और सवर्ण समाज के लोग आपको कुछ दे दे ये बहुत मुश्किल है। तो आप लोग तय कीजिए, नवरात्रा चल रहा है, आपको तय करना है कि आपका बच्चा स्कूल जाए या पंडाल लगाए। आपको तय करना है कि आपको कुंभ में 4700 करोड़ रुपए देने वाली सरकार चाहिए या स्कूल खोलने वाली सरकार चाहिए। आपको तय करना है कि आपको ऐसे CONGRESS बीजेपी को चुनना है जो गुजरात में या म-, म-, रा-, महाराष्ट्र में आपकी पिटाई करती है या आपको रोजी रोटी का इंतजाम करती है। आपको ऐसे नेता चुनना है जिसने जीवन भर सोशल जस्टिस और गरीबी के लिए खिलाफ, बहुजनों के लिए लड़ा है, या आपको ऐसे दलाल चाहिए जो एमपी एमएलए बनने के लिए पूरे समाज को बेच देते हैं। मैं एक बार फिर कह रहा हूँ, मान्यवर कांशी राम की लाइन सांपनाथ नागनाथ। मान्यवर कांशी राम ने हजारों दलों से गठबंधन किया, बीजेपी से भी किया, मुलायम सिंह से भी किया, CONGRESS से भी किया, लेकिन उन्होंने अपने दल को मजबूत किया। अगर आपकी नेता, आपका पार्टी कहीं गठबंधन करता है तब तो समझ में आता है, बिना गठबंधन के अगर आप किसी को वोट दे रहे हैं तो आप अपना वोट और अपना जमीर और अपना आने वाला भविष्य तीनों को बर्बाद कर रहे हैं, ये बात समझ लीजिए। किसी दुकान में कोई नेता आपका जाके नौकरी करता है तो वो मजदूर हुआ, किसी दुकान में आपका पार्टी वाला नेता पार्टनरशिप करता है तो हिस्सेदारी हुई, और जो अपना दुकान चलाता है उससे बेहतर क्या हो सकता है। बार बार मैं यही बात कह रहा हूँ, और भंवर मेघवंशी साहब जिन्होंने लिखा है, शानदार लिखा है, इसलिए मैं बहुजन समाज के लोगों से अपील कर रहा हूँ कि 2019 का सेमीफाइनल है छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान। इस बार अगर आप लोग चूक गए, CONGRESS या बीजेपी में से दोनों में से कोई आ गई, तो 2019 में फिर इस देश में अब सवर्णों की सरकार होगी और आप चूक जाएंगे। और अगर आपने मामला फंसाया, ट्रायंगुलर कर दिया, BSP को मजबूत किया, आपने रीजनल पार्टी को मजबूत किया जो वहाँ लड़ रहे हैं, SC ST OBC minority के लोग चुनाव जीत कर आते हैं और मिलीजुली सरकार होगी, तो मैं बता रहा हूं इस देश में CONGRESS और बीजेपी की मजबूरी होगी कि 2019 में बहुजन समाज पार्टी, बहुजनों की पार्टी, मैं बहुजन समाज पार्टी भी कहता हूं, बहुजनों की भी पार्टी कहता हूं, सपा, आरजेडी, डीएमके, जेडीएस, इन दलों के गठबंधनों का कोई प्रधानमंत्री होगा जो बहुजन समाज के एजेंडे को, बहुजन समाज की भलाई के लिए और बहुजनों के बच्चों के लिए काम करेगा, स्कूल बनवाएगा, अस्पताल बनवाएगा, उसमें सवर्ण गरीबों का भी भला होगा। देखिए कितनी बेईमानी के तहत हमसे स्कूल छीन लिए गए। आज प्राइवेट स्कूल में पचासी परसेंट वाले बच्चे नहीं पढ़ सकते क्योंकि हमारे पास संसाधन नहीं है। आज अस्पताल छीन लिए गए, पचासी परसेंट जो बहुजन समाज के लोग हैं वो इलाज नहीं करवा पाते क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है। आज रोजी रोटी छीन ली गई है। तो आप समझिए कि इस देश में बहुजन समाज पीढ़ी दर पीढ़ी गरीब रहेगा अगर वो राजनीतिक रूप से सचेत नहीं होगा। बाबा साहब को शुक्रिया कहिए जिन्होंने आपको वोट का अधिकार दिया। वोट का अधिकार नहीं होता तो आप इस लायक भी नहीं होते कि आपको दलाली करने का भी मौका मिले। आप शुक्रिया कीजिए मान्यवर कांशी राम का जिन्होंने आपको एक राजनीतिक दल दी, आपको एक राजनीतिक चेतना पैदा की और उन्होंने कहा था कि हम चमचों से सावधान रहेंगे। और आप शुक्रिया कीजिए इन तमाम बहुजन नेताओं का जिन्होंने एक एक बार या दो दो बार जिनको मौका मिला है। बहन जी को फुल फ्लेज एक बार मौका मिला, लालू यादव को मौका मिला, मुलायम सिंह को मौका मिला, आपको बताया करुणानिधि को मौका मिला और आपको बताया कि अब कुमार स्वामी, तो ये तमाम लोग जो अपने अपने हिस्से से काम कर रहे हैं। लेकिन जब तक आपको उनको नेताओं को भरोसा नहीं होगा कि हमारा समाज जग गया है, हमारा समाज एकजुट है, एकजुटता बनाइए ताकि कोई और रोहित वेमुला ना हो, कोई और ऊना ना हो, कोई और सहारनपुर ना हो, कोई और यूपी YOGI का सीएम बन के ना कहे कि ठोक दो बहुजनों को और इनकाउंटर ना हो। और मैं मुस्लिम समाज के लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आपको तय करना है कि 60 साल तक पीटने वाली CONGRESS जायज है या 5 साल 10 साल द, दो बार वाजपेयी और MODI राज में जिन्होंने आपकी पिटाई की वो जायज है, या इन दोनों से मुक्ति की जरूरत है, ये आपके ऊपर है। टीवी अखबार पर मत जाइए, रैली धरना प्रदर्शन पर मत जाइए। जो जितना ज़्यादा पार्टी चुनाव में पैसा लगाएगा वो बाद में उतना पैसा कमाएगा। यही आरोप तो आप MODI जी पर लगा रहे थे, फिर राहुल की रैली क्या बिना पैसों के चलती है, कागज के पैसे से चलता है? बहुजन समाज के लोगों को चंद, बहुजनों की जो पार्टी है वो बहुजनों के चंदा से चलता है, इसलिए उसमें बेईमानी नहीं हो सकती। कोई 100 देता है, कोई 50 देता है, कोई 10,000 देता है, कोई 5,000 देता है, कोई बनिया चंदा नहीं देता है, कोई बिजनेसमैन चंदा नहीं देता है, कोई क्रोनो कैपिटलिज्म चंदा नहीं देता है। इसलिए वो समाज का काम करेंगे क्योंकि उनका चंदा समाज देता है। आप लोग समझदार लोग हैं, राजनीति के, अ, अ, समझने लगे हैं। आप लोग तय कीजिए, लोगों को समझाइए और, और सामाजिक आंदोलन चलाइए, नहीं तो आप लोग हमेशा पीढ़ी दर पीढ़ी हम लोग लड़ते रहेंगे, मरते रहेंगे, हमें कुछ नहीं होगा। जगजीवन बाबू की एक लाइन से ख़त्म करूंगा, एक पीढ़ी लड़ती है, दूसरी मरती है, तीसरी पीढ़ी राज करती है। ललई सिंह बौद्ध की लाइन से, अ, आपको ख़त्म करूंगा कि ये जो ओबीसी का समाज है, जो पिछड़ा नहीं है, ये हिजड़ा समाज है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये पेरियार ललई बौद्ध सिंह यादव ने कहा था कि पिछड़ा नहीं हिजड़ा है। आपको मजबूत बनने की ज़रूरत है, एकजुट बनने की ज़रूरत है और S C S T O B C minority को एकजुट करने की ज़रूरत है। कोई बात अगर बुरी लगी हो, कोई शब्द बुरा लगा हो तो माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन हालात इस तरह के हो गए हैं कि एक पत्रकार के नाते एक, ए, ए, मुझे लगता है कि मुझे बहुजन समाज के लोगों को बात, अपनी ओपिनियन बतानी चाहिए। आप मुझे बताएंगे कि मैं पत्रकार नहीं हूँ, किसी का पैरोकार हूँ, तो बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। आप अखबार का लेख पढ़िए, उसमें जो पत्रकार होता है वो क्या लिखता है, वो किसके पक्ष में हवा बना रहा होता है। आप टेलीविजन पर एंकरों का डिबेट देखिए, आप रिपोर्टर जो बोलता है वो देखिए कि किसके साथ होता है। तिवारी जी के लिए रिपोर्टिंग होती है, S C S T O B C के लिए नहीं होती है। इसलिए मेरी भी नैतिक जिम्मेवारी है कि जो विक्टिम है मैं उसके साथ खड़ा रहूंगा। और फिलहाल इस देश में S C S T O B C minority के लोग विक्टिम हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया तो हजारों की संख्या में इसको सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट जरूर कीजिए और, अ, यूट्यूब का लिंक लोगों को भेजिए और अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए, ताकि मैं उस प्रतिक्रिया को देखने के बाद, पढ़ने के बाद आगे फिर से आप लोगों से रूबरू हो सकूं। शुक्रिया आप सबका। SHAMBHU kumar singh, National Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।